जय हिंद, नमस्कार। सभी सैनिकों और पूर्व सैनिकों का Sainik Samachar India में एक बार फिर स्वागत है। आज हम बहुत ही स्पेशल मुद्दे के ऊपर बात करेंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि सैलराइड हो चाहे पेंशन भोगी हो, सभी को अपना Income Tax रिटर्न सरकार द्वारा जारी की गई तारीख से पहले पहले भरना होता है। तो अब समय आ चुका है, जून महीना चल रहा है, जून और जुलाई में सभी अपना अपना Income Tax रिटर्न फाइल करेंगे। और हर बार की तरह आप अपनी पेंशन, सैलरी स्लिप और अपना फॉर्म 16 लेंगे और किसी एजेंट को या चार्टेड अकाउंटेंट का को या एडवोकेट को आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर देंगे और आप बताएंगे कि मेरा तीस हज़ार या चालीस हज़ार रुपये Income Tax कटा है, रिफंड हो जाना चाहिए। अब आपका जो भी IT return भरने वाला उल्टे सीधे क्लेम करके आपको पूरा रिफंड दिलवा देता है और उसका टेन या ट्वेंटी परसेंट खुद भी रख लेता है। लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। और यदि आज से पहले आपने भी ऐसी गलती की है तो अब आप ऐसी गलती ना करें। सीबीआई ने 18 नौसेना के जवानों के साथ साथ 31 के खिलाफ FIR दर्ज की है। Income Tax में धांधली का आरोप लगा है और ये मामला सामने आया है केरल से। केरल में नौसेना के 18 सैनिकों सहित 31 लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की गई है और इसमें जांच एजेंसी लगातार जांच कर रही है। सीबीआई ने वर्ष 2016-17 के बाद से, अभी से नहीं, यदि आपने पुराने समय में भी गलत रिफंड लिया है तो भी आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। तो ये मामला वर्ष 2016-17 का है। उसके बाद से लेकर केरल के कन्नूर में लगभग 44 लाख रुपए के फर्जी Income Tax रिफंड हड़पने के आरोप में भारतीय नौसेना के 18 जवानों और केरल पुलिस के दो कर्मियों सहित 31 लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की है। अब जांच एजेंसी ने आईपीसी की धारा 420 जो कि धोखाधड़ी की है, 120 बी जो कि आपराधिक साजिश है और 276 सी यानी जानबूझकर कर से बचने का प्रयास और IT अधिनियम 1961 के तहत FIR दर्ज की है। दरअसल इस मामले की शिकायत लेकर केरल के संयुक्त आयकर आयुक्त जो टेक्निक है टीएम सुगंधमाला ने दर्ज कराई थी। अपनी शिकायत में सुगंधमाला ने आरोप लगाया कि कन्नूर में कई ऐसे वेतनभोगी है जो 2016-17 से फर्जी रिफंड का दावा कर रहे थे और कुछ एजेंट शुल्क के रूप में रिफंड राशि का दस प्रतिशत एकत्र करके उनमें से कुछ के लिए आयकर रिटर्न दाखिल कर रहे थे। यानी जितने भी ये सैनिक थे या पुलिसकर्मी थे या दूसरे नागरिक थे, वो खुद अपनी आईटीआर नहीं भर रहे थे, एजेंट से भरवा रहे थे और वो रिफंड के नाम पर जितना भी पैसा रिफंड का आ रहा था उसका 10% एजेंट ले रहा था।
FIR में सुगंधमाला ने कहा कि मूल्यांकन अधिकारियों द्वारा सत्यापन से पता चला है कि ये लोग तमाम कटौती करके फर्जी रिफंड का दावा कर रहे थे, जो कि फॉर्म 16 में शामिल थे ही नहीं। आपको फॉर्म 16 मिलता है, चाहे आप सैलरीड हो चाहे पेंशनर हो, आपको फॉर्म 16 मिलेगा। उसके अंदर आपकी ग्रोस इनकम डिडक्शन के साथ साथ यदि अपने आपने कोई इन्वेस्टमेंट या सेविंग प्रूफ दिए हैं तो उसका डिडक्शन भी शो करेगा, और नहीं है तो आपके पास में डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होने चाहिए आपके Income Tax रिफंड को लेकर, तभी आप रिफंड ले सकते हो। हालांकि कुछ मामलों में उन्होंने स्वीकारा है कि उनके दावे गलत थे और ब्याज सहित रिफंड राशि चुका दी है। सुगंधमाला ने कहा कि कुल 51 ऐसे वेतनभोगी लोगों ने कुछ एजेंटों की मिलीभगत से आयकर रिफंड का झूठा दावा किया था। उन्होंने आगे कहा कि जो 51 निर्धारितियों में से 20 व्यक्तियों ने आयकर रिफंड प्राप्त किया था, उन्हें नोटिस जारी किए जाने के बाद विभाग को 24 लाख रुपए वापस कर दिए। उन्होंने यह भी स्वीकार किया कि उन्होंने आयकर रिफंड का दावा करने में गलती की है। भारतीय नौसेना के 18 जवानों और केरल पुलिस के दो कार्मिकों सहित बाकी के 31 जितने भी फ्रॉड करने वाले हैं उन्होंने झूठा दावा किया था और आयकर रिफंड प्राप्त किया था। अधिकारियों ने कहा है कि उन्होंने अभी तक विभाग को लगभग 44 लाख रुपए का भुगतान नहीं किया है, जिसे उन्होंने कथित तौर पर फर्जी दावों पर जेब में डाला था। तो अब भी आपने भी यदि आईटीआर भरने जा रहे हो या आपने भर दी है या आपने इससे पहले पिछले असेसमेंट ईयर में या 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 कभी भी आपने Income Tax रिटर्न फाइल किया है और आपने फर्जी रिफंड लिया है तो आपके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। आपको रिफंड जरूर मिल जाएगा। अभी Income Tax डिपार्टमेंट ने ऐसा नियम कर दिया है कि आप जैसे ही आईटीआर फिल करोगे, आपकी आईटीआर 5 जो एक्नॉलेजमेंट जनरेट होगी विद इन वन वीक आपके अकाउंट में पूरा रिफंड आ जाएगा। लेकिन इसका जो पोस्ट ऑडिट है वो हो सकता है कि आज से चार साल बाद में हो या पाँच साल बाद में हो, जब भी होगा उनको लगेगा कि ये फर्जी रिफंड है तो आपको नोटिस आएगा। आप यदि पैसा जमा नहीं करते हो, अपने रिवाइज आईटीआर नहीं भरते हो तो आपके खिलाफ धोखाधड़ी और इसके साथ साथ जो आईटी के जितने भी एक्ट है 1961 के अनुसार FIR दर्ज होगी, केस दर्ज होगा और आपको जेल की सज़ा भी भुगतनी पड़ सकती है यदि आप फर्जी रिफंड लेते हो तो। तो आप सावधान रहें, सतर्क रहें। आप एक ईमानदार टैक्स पेयर है तो जितना आपका टैक्स बनता है आप सरकार को चुकाएं और इस प्रकार के फर्जी रिफंड से बचें। हो सके तो आप खुद थोड़ा बहुत मदद लेकर अपना आईटीआर खुद भरना सीखें और अपने से भर के और आप संतुष्ट हो तभी आप आईटीआर को सबमिट करें। तो ये मैंने जानकारी आपको इसलिए दी क्योंकि अब चल रहा है समय Income Tax रिटर्न फाइल करने का और कहीं आप भी ये गलती ना कर बैठे हैं कि आज से तीन या चार साल बाद में आपको किसी भी प्रकार का टेंशन उठाना पड़े और आपके खिलाफ कोई Income Tax डिपार्टमेंट से FIR दर्ज हो जाए।
तो आप बिल्कुल फेयर और जितना आपका Income Tax बनता है सरकार को दे, और यदि गलती से Income Tax कटा है, आपका Income Tax नहीं बनता है, तो आप आईटीआर फाइल करोगे तो आपका टीडीएस और Income Tax रिफंड हो जाएगा। इस जानकारी को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, साथ ही ऑल पे क्लिक कर लें ताकि जो भी वीडियो इस चैनल द्वारा आगे आए वो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद साथियों।